यह कोनो वीडर चलाने से धान के लिए पांच फायदा है दीदी, पांच।
पांच फायदा है भैया? कौन कौन फायदा है भैया?
पहला फायदा है इससे कि खेत को, मिट्टी को पलट देता है। इसमें दूसरा फायदा यही है कि मिट्टी को जो पुरानी, धान के जो पुरानी जड़ें होती है, उसको काट देता है और जड़ के के नज़दीक जो है मिट्टी लगा देता है, जिसके कारण इसमें काफ़ी मात्रा में कल्ले निकलते हैं।
हाँ भैया। पौधा पौष्टिक हो जाता है भैया।
हाँ पुष्ट होता है। दीदी, इसमें जो है, जो पुराने जड़ कट जाने के बाद उसमें नए जड़ काफ़ी मात्रा में निकलता है और उससे पौधा और शक्तिशाली हो जाता है और कल्ला भी बहुत काफ़ी मात्रा में निकलते हैं। तीसरा फायदा है कि इससे जो खेत में हर पतवार रहता है वो सारे के सारे बिल्कुल कट जाते हैं और वो सड़ करके पौधे के लिए एक हरी खाद बन जाती है।
ठीक है भैया।
चौथा फायदा इसमें क्या है भैया?
देखिए प्रतिमा दीदी, चौथा फायदा इसमें यही है कि कोनो वीडर जब हम चलाते हैं खेत में तो इससे जो मिट्टी पलटता है वो मिट्टी धान के पौधे में लग जाता है, और जिस तरह से दीदी सब्जी लगाते हैं, बैगन हो या मिर्चा हो, तो मिट्टी चढ़ा देते हैं, जिसके कारण क्या होता है वो उसका शक्ति बढ़ जाता है।
चिपक जाता है।
उसी तरह से ये धान का जो है शक्ति बढ़ जाने से कल्ला काफ़ी मात्रा में निकलता है। पांचवा फायदा एकरा में यही है कि ऐसे निकाबे पर बड़ी काफ़ी मजदूर लगा है।
हाँ भैया, लगा है तो।
आ कोनो बिडरवा चला देबे ने भैया तो एक दिन में दस कट्ठा आराम से कोड़ लेबै।
तो मजदूर लगावे से फायदा ना है भैया कोनो वीडर चलावे में?
हाँ, कोनो वीडर से मजदूरी जो है बड़ी बचत होबे है भैया।
हाँ भैया, सौ रुपया ले ले हैं।
हाँ, तो ओरा से अच्छा हम सब यही सब श्री विधि से रोपहू धन्ना।